हेलो दोस्तों, आज हम आपको photoshop में layers कैसे यूज की जाती हैं और क्या-क्या layers की सेटिंग्स है और फीचर्स है आपको डिटेल में बताएंगे। तो कोई हम इमेज ओपन कर लेते हैं photoshop में जिस पर हम layers क्रिएट करके आपको बताएंगे। तो क्रिएट पर क्लिक करेंगे और कोई बैकग्राउंड साइज या कोई साइज सिलेक्ट कर लेंगे और जिसे हम वाइट, वाइट रखेंगे उसका बैकग्राउंड कलर और क्रिएट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये इंटरफेस ओपन हो चुका है। उसके बाद हम इस पर कोई कलर दे देते हैं। यहाँ पर पहले विंडो पर जाएंगे और एक layers पर क्लिक करेंगे नीचे और layers क्रिएट कर देंगे। तो यहाँ layers क्रिएट हो चुकी है, तो इसका बैकग्राउंड अनलॉक कर देंगे। तो उसके बाद पेन tool सिलेक्ट करेंगे और यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट है ब्लू कलर, तो ब्लू कलर यहाँ सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद टेक्स्ट tool सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे ही हमने टेक्स्ट tool यहाँ बैकग्राउंड पर क्लिक किया तो नई layer क्रिएट हो गई। तो देखिए जितनी बार हम क्रिएट क्लिक कर रहे हैं उतनी बार ही न्यू layer क्रिएट होती चली जा रही है। तो ये ब्लैंक layer है जो हम क्लिक कर देते हैं और वो ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाती है। जैसे हमने इस पर ये लिखा, यहाँ ये लिखा, तो ये सभी layer पर लिखा आ रहा है। इन्हें उसी layer को हम सेलेक्ट करके और इस इमेज पर उसी टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। उसके अलावा इसे बड़ा करते हैं ऊपर से, तो ये बड़ा हो चुका है। तो इसे अनलॉक कर देंगे। फिर हम और देखते हैं, यदि हम देखिए ऊपर से फिर से लॉक हो जाएगी। यदि हम किसी को अनलॉक करते हैं तो ऊपर क्लिक करेंगे तो वो layers लॉक हो जाएगी। और कंट्रोल के साथ हम इन्हें सिलेक्ट करेंगे तो सभी layer सिलेक्ट हो जाएंगे। फिर एक साथ एक्शन ले सकते हैं, एक साथ सबको लॉक कर सकते हैं, कुछ भी एडिट नहीं हो पाएगा। फिर इन्हें अनलॉक कर सकते हैं। उसके अलावा इन्हें राइट क्लिक करके हम डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे सिंगल layer को सिलेक्ट करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, कोई भी layer सिलेक्ट कर लेते हैं, राइट क्लिक किया और डिलीट layers ऊपर जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और ये layers डिलीट हो जाएगी। उसके अलावा और एक्शंस देखते हैं क्या क्या फीचर्स हैं इसमें। इन्हें फिर से हमने सेलेक्ट किया कंट्रोल प्रेस करके और राइट क्लिक किया इस पर। कोई ख़ास चेंज हम कर नहीं सकते इसमें। Duplicate, quick export in JPG, export as, link layer, ये नीचे बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, स्मूथ, ये सब। इनका यूज़ करना चाहे तो हम कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल। वैसे कुछ इससे effect हो नहीं रहा है layers पर। उसके अलावा उस हम इनमें ऊपर जाएंगे, मतलब नीचे चलते हैं। अब नीचे इस पर क्लिक किया और सॉलिड कलर पर जाएंगे तो यहाँ कलर हम लिंक कर पाएंगे इनसे। तो सॉलिड कलर लिंक कर दिया है हमने, तो इनसे कलर चेंज हो चुका है। उसके बाद और भी कुछ चेंज कर सकते हैं। नीचे इस पर क्लिक करेंगे, ये नीचे सेलेक्ट करने के बाद यदि हम मोर देन वन सेलेक्ट करते हैं तो ये ऑप्शंस हाइड हो जाता है। यदि Curve पर जाए तो Curve से भी हम इसे यूज कर सकते हैं। तो Curve tool वैसे काफ़ी अच्छा है। ये नीचे layers आ रही हैं, इन्हें दो layers को हमने सेलेक्ट किया था और इन पर ही हम Curve tool अप्लाई कर रहे हैं। ऊपर भी दे रखे हैं इसमें कुछ। तो इस प्रकार हम Photoshop यूज कर सकते हैं।